भारतीय खिलाड़ियों ने हमेशा बेहतरीन प्रदर्शन देते हुए अपने देश का नाम रोशन किया है। अब कई ऐसे ही नामचीन खिलाड़ी राजनीति के क्षेत्र में भी पूरे जज्बे के साथ उतर रहे हैं। हाल ही में पद्मश्री साइना नेहवाल ने बीजेपी की सदस्यता ली। उन्होंने ये इच्छा भी जताई कि खेल के साथ साथ वो राजनीति में भी सक्रिय भूमिका निभाना चाहती हैं। rajywardhan singh rathore, खेल मंत्री कर्नल rajywardhan singh rathore ने 2004 ओलंपिक खेलों के डबल टैप इवेंट में रजत पदक जीतने के साथ साथ एक दशक से अधिक के करियर में राष्ट्रमंडल और एशियाई खेलों में कई पदक जीते थे। उन्हें राजीव गांधी खेल रत्न और अर्जुन अवार्ड से भी नवाजा गया है। राठौड़ ने 10 सितंबर 2013 को भाजपा ज्वाइन किया था। पहली बार चुनाव जीतने के बाद 3 सितंबर 2016 को उन्हें खेल मंत्री के रूप में नियुक्त किया गया। मशहूर क्रिकेटर गौतम गंभीर 22 मार्च 2019 को भारतीय जनता पार्टी में शामिल हुए थे। सबसे चर्चित सीटों में से एक पूर्वी दिल्ली सीट से lok sabha chunaw में पहली बार उतरे गौतम गंभीर चुनावी मैदान में लगभग सात लाख वोटों से जीत हासिल की थी। हालांकि शुरू में उन्हें twitter पर काफी ट्रोल किया गया, लेकिन दिल्ली की प्रदूषण समस्या को कम करने के लिए उन्होंने देश का पहला स्मॉग टावर लगवाकर न केवल अपने विरोधियों को चुप करवा दिया, बल्कि प्रशंसकों का भी दिल जीत लिया। ओलंपिक पदक विजेता पहलवान योगेश्वर दत्त 26 सितंबर 2019 को बीजेपी में शामिल हुए थे। योगेश्वर ने 2012 के लंदन ओलंपिक में कांस्य पदक जीता था। इसके अलावा वह पद्मश्री से भी सम्मानित किए जा चुके हैं। योगेश्वर दत्त 2014 के कॉमनवेल्थ खेलों में स्वर्ण पदक विजेता भी रहे हैं। हरियाणा विधानसभा चुनाव में उन्हें सोनीपत जिले की baroda vidhan sabha सीट से टिकट दिया गया था। हालांकि यहां वे जीत हासिल नहीं कर पाए थे, लेकिन लोगों के दिलों में जगह बनाने में कामयाब रहे थे। कुश्ती में झंडे गाड़ चुकी babita phogat ने 12 अगस्त 2019 को भाजपा का दामन थामा था। उन्होंने हरियाणा विधानसभा चुनाव में charakhi dadri vidhan sabha सीट से अपनी किस्मत आजमाई थी, लेकिन उन्हें एक बड़ी हार का भी सामना करना पड़ा था। आपको बता दें, बॉलीवुड फिल्म दंगल बबीता और उनकी बहन गीता फोगाट की बायोपिक थी।